नमस्कार बच्चों, आशा करती हूँ कि आपके प्रीवियस लेसन कंप्लीट हो चुका है। Let us start our next lesson children स्वर और उनकी मात्रा है। स्वर और उनकी मात्रा है लेसन शुरू करने जा रहे हैं। मात्रा मीन्स स्वर मीन्स आपको पता है आ टू आहा, वैसे ही मात्राएँ, उसकी मात्रा है कौन कौन सी है। मात्राएँ मीन्स जब आप एक खा लिखना है और की लिखना है, उसे एक ई का को एक ई की मात्रा की जरूरत है। वैसे ही हमें मात्राएँ के बारे में जानेंगे बच्चों। आ को आ, फर्स्ट आ वैसे ही लिखना है, नो मात्रा। आ दिस सिंबल इंडिकेट्स आ मात्रा है चिल्ड्रन। ई ए सिंबल आप दिख रहा है, आ की मात्रा है, ये ई ई स्मॉल ई की मात्रा, बिग ई की मात्रा, ये सिंबल ऊ की मात्रा, ऊ की मात्रा, र की मात्रा, ए की मात्रा, आई, ओ, औ मात्रा है। और ये अम का ये डॉट को अनुस्वार कहते हैं। ए टू अनुस्वार एंड विसर्ग आयोगवाह है। आयोगवाह इन कन्नड़ा योगवाहकಗಳು is there no, like that अनुस्वार एंड विसर्ग विसर्ग आर आयोगवाह। हम ये डॉट को अनुस्वार कहते हैं। ये टू डॉट आहा के टू डॉट्स को विसर्ग कहते हैं बच्चों। ऐसे ही स्वर और उनकी मात्राएँ का आ, कुछ शब्द हमें जानेंगे बच्चों। आप देखते हैं यहाँ पेज नंबर थर्टी फाइव पर आपको दिख रहा है यहाँ, देखिए क प्लस आ, क को आ की मात्रा है, मिलकर ही का का बनता है। अब कान लिखना है तब क प्लस आ का, कान। न प्लस आ ना, नाव। ग प्लस आ गा, गा बिग गा लिखना है तो आ की मात्रा की जरूरत है गाजर। न प्लस आ ना, ना के में ना को आ की मात्राएँ मिलकर ना होता है नाग। वैसे ही कुछ आ की मात्राएँ के शब्द यहाँ दे चुके हैं बच्चों, आप भी घर में बैठकर अभ्यास करना है। काम, घास, छार, सात, बाल, गाय, आम, छाल, छाय, जाल, मानव, बादल। ये थ्री लेटर्स का वर्ड है बच्चों। मानव, बादल, चावल, चादर, पालक, कागज, काजल, बालक, जानवर, पाठशाला।
वो आ की मात्रा की है, ये स्मॉल ई ई की मात्रा में किस प्रकार लिखते हैं? जब का प्लस ई लिखते हैं तो की बनता है, का प्लस ई लिखते हैं तो की बनता है। ये स्मॉल की है, का, क प्लस ई की की के कुछ शब्दों को यहाँ दिया गया है बच्चों। Let us सी किताब, क प्लस ई की, किसान, गिटार, हिरन। आप देख चुके हैं इधर, देख सकते हैं की स्मॉल वन की बैक साइड, स्मॉल वन की बैक साइड को डालना है, बिग वन की फ्रंट साइड को डालना है, बैक साइड। ऐसे ही कुछ ई मात्राएँ के शब्द लिख दे चुके हैं, आप इसे पढ़कर अभ्यास करना है। दिन, चित्र, शिला, मित्र, दिल, थिल, निधि, सिर, पिता, किला, सितार, विमान, विज्ञान, गिलास, टिकट, लिफाफा, पिलाना, खिलाना, चिमटा, जिगर। बच्चों वैसे ही ई, बिग ई मात्राएँ का भी कुछ शब्द यहाँ ले दे चुके हैं, आप रोज पढ़कर आप अभ्यास करना है। छ को ई मात्रा मिलकर ऐड कर कर छी बनता है। छी, बिग छी, छील। ख प्लस ई खीरा, ब प्लस ई भीन, स प्लस ई सीढ़ी। वैसे ही कुछ शब्द टू लेटर्स और थ्री लेटर्स का शब्द दे चुके हैं बच्चों, आप पढ़ना है और आपके कॉपी रेटिंग पर आप यही शब्दों को रोज एक एक पेज लिखना है बच्चों। पीला, नीला, कीड़ा, गीत, बीस, सीटी, दीदी, गीली, जीजी, लीची, गीदड़, दीवार, बीमार, तीतर, दीपक, जीवन, पीपल, कीचड़, चीलना, टीकरा। आज इतना ही बस बच्चों। ई आ ई ई इतना मात्रा लिख चुके हैं। नेक्स्ट क्लास पर ऊ की मात्रा और ए के मात्रा के बारे में जानेंगे बच्चों। आपको आपके नोट्स पर लिखने की जरूरत नहीं है बच्चों, आपकी कॉपी राइटिंग पर आप ये सब लिखना है। नोट्स पर कोई सा भी नोट्स लिखने का जरूरत नहीं है। ये आपका थर्ड लेसन है, थर्ड लेसन आ और आ की मात्रा है। जब आप लिखेंगे थर्ड लेसन, आप ये यह लिखना है। फर्स्ट आपके third lesson heading part three लिखना है और हेडिंग स्वर और उनकी मात्राएँ लिखना है। जैसे कि मैंने पढ़ा है वो शब्द लिखने की जरूरत नहीं है, आप सिर्फ ये लिखना है बच्चों, ये एक आपके नोट्स पर लिखना है। Thank you.